ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ Raksha Bandhan के दिन Rakhi बांधने के शुभ मुहूर्त के बारे में। ये वीडियो मैं पहले भी आपको दे चुकी हूँ, लेकिन फिर भी आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, क्योंकि कुछ स्थिति ही इस बार की ऐसी है कि बहुत सारे संशय सभी के मन में हैं कि हम Raksha Bandhan किस दिन मनाएं, 11 अगस्त को या 12 अगस्त को, और उसमें भी सबसे शुभ मुहूर्त कौन सा है जिस समय में हमें अपने भाई को Rakhi बांधना चाहिए। तो आज की वीडियो में Raksha Bandhan के सबसे शुभ मुहूर्त के बारे में बात करेंगे, किस दिन Rakhi बांधना सबसे श्रेष्ठ होगा। और इसके अलावा भी आपके बहुत सारे प्रश्न कमेंट बॉक्स में आए हुए हैं, जैसे कि क्या हमें रात्रि में Rakhi बांधना चाहिए, ये शुभ होगा कि नहीं होगा। और कई लोगों के प्रश्न हैं कि भद्रा पाताल लोक की है तो क्या हम उसी दिन उसी समय में मतलब 11 तारीख को पूरे दिन Rakhi बांध सकते हैं, क्योंकि पाताल लोक की भद्रा मान्य नहीं होती है, ऐसा कुछ विद्वानों का मत है। तो क्या ये सही होगा? तो शुभ मुहूर्त के बारे में और सही जानकारी भद्रा के बारे में भी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लेंगे तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जान लेते हैं पूर्णिमा के शुभ मुहूर्त के बारे में। देखिए, पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो जाएगी 11 अगस्त को सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट पर और समाप्त हो रही है 12 अगस्त की सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर। तो ऐसे में 11 अगस्त को जो पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो रही है वो सूर्योदयकालीन नहीं होगी, वो दिन में प्रारंभ हो रही है। लेकिन जो भी व्रत करने वाले भक्त हैं, जो पूर्णिमा का व्रत धारण करते हैं, वो 11 अगस्त को ही पूर्णिमा का व्रत धारण करेंगे, क्योंकि पूर्णिमा के व्रत में रात के समय चंद्रमा के दर्शन करना आवश्यक होता है। और 12 अगस्त को सूर्योदयकालीन पूर्णिमा व्याप्त रहेगी, तो इसलिए 12 अगस्त को स्नान दान की पूर्णिमा होगी। तो इस प्रकार से दो दिन की पूर्णिमा है जो लगभग हर बार ही होती है। लेकिन अब बात करते हैं Raksha Bandhan की, कि Raksha Bandhan किस दिन मनाना चाहिए। देखिए, 11 अगस्त को जब पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो रही है, मतलब सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट पर जब पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो रही है, उसी समय उसके साथ ही भद्राकाल प्रारंभ हो जा रहा है दस बजकर अड़तीस मिनट से और रात्रि आठ बजकर इक्यावन मिनट तक भद्राकाल का समय रहेगा। तो इस समय में Rakhi नहीं बांधनी चाहिए, क्योंकि भद्रा काल को कभी भी शुभ समय नहीं माना गया है। इस समय में कोई भी कार्य नहीं किया जाता है। अब बहुत से लोगों का कहना है कि पाताल लोक की भद्रा है तो इसलिए पृथ्वी लोक पर यह मान्य नहीं होगी। देखिए, भद्रा चाहे पाताल लोक की हो या पृथ्वी लोक की हो, भद्रा काल का समय अशुभ ही माना जाता है। तो इस समय में अगर हम Rakhi नहीं बांधें तो ज़्यादा श्रेष्ठ होगा। वैसे बहुत से लोगों का मत है कि वो दिन में भी Rakhi बांध सकते हैं, पाताल लोक की भद्रा है, परेशान होने की आवश्यकता नहीं। देखिए, ये मैं आपको पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रही हूँ, आप बिल्कुल भी इस समय में Rakhi मत बांधिए। शाम को जब भद्राकाल समाप्त हो जाएगा रात्रि में, उसके बाद ही Rakhi बांधेंगे, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार भद्राकाल के समय में Rakhi बांधना या भद्राकाल के समय में होलिका दहन करना, ये दोनों ही विनाश का कारण होते हैं।
और ऐसा क्यों करना चाहिए? जब हमें अपने भाई को Rakhi बांधना है तो इस तरह की कोई भी गलती क्यों करनी चाहिए? Raksha Bandhan का त्यौहार भाई बहन के बीच में प्रेम बना रहे, इस कामना से मनाया जाता है। और भाइयों की उम्र लंबी हो, दीर्घायु की उन्हें प्राप्ति हो, जीवन में सफलता की प्राप्ति हो, परिवार में उनके सुख समृद्धि बनी रहे, इसी कामना से बहनें अपने भाइयों की कलाई पर Rakhi बांधती हैं। तो ऐसे में भद्रा काल में Rakhi बांधने की गलती भूल से भी मत करिए। और अब बात करते हैं कि क्या हम 12 अगस्त को Raksha Bandhan मना सकते हैं। देखिए 12 अगस्त को सिर्फ सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक ही पूर्णिमा तिथि रहेगी, तो बहुत थोड़े समय के लिए पूर्णिमा तिथि है। और शास्त्रों के अनुसार जिस दिन Raksha Bandhan मनाया जाता है उस दिन पूर्णिमा तिथि कम से कम छः घड़ी तक होनी चाहिए। चाहे पूर्णिमा तिथि चतुर्दशी के साथ हो या फिर सूर्योदयकालीन व्याप्त पूर्णिमा हो, कम से कम छः घड़ी तक पूर्णिमा तिथि हो जिस दिन, उसी दिन Raksha Bandhan का त्यौहार मनाया जाता है। और ऐसे में 12 अगस्त को हम देखते हैं तो बहुत थोड़े समय के लिए पूर्णिमा है। जैसे कि 12 अगस्त को चार घड़ी कुछ पल ही पूर्णिमा तिथि हमें प्राप्त हो रही है, उसके बाद भाद्रपद मास की प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। तो उस दिन Rakhi मनाना श्रेष्ठ तो नहीं होगा, लेकिन उस दिन अगर आप Rakhi मनाना चाहते हैं तो सात बजकर पाँच मिनट से पहले ही आप Rakhi बांध लीजिए। उतने ही समय तक की पूर्णिमा आपको प्राप्त हो रही है। सात बजकर पाँच मिनट के बाद कोई पूर्णिमा तिथि नहीं है, तो उसके बाद आप Rakhi नहीं बांध सकते हैं। अब यहाँ भी बहुत से लोग कह रहे हैं कि पूर्णिमा तिथि सूर्योदय काल में व्याप्त है तो आप पूरे दिन की Rakhi मना सकते हैं। देखिए, हर जगह ये चीज़ मान्य नहीं होती है। जब हम कोई व्रत करते हैं, एकादशी का व्रत मान लीजिए करते हैं, तब अगर थोड़े समय के लिए भी सूर्योदयकालीन एकादशी तिथि हमें प्राप्त होती है तो उस दिन हम पूर्णिमा का व्रत कर लेते हैं। लेकिन Raksha Bandhan एक अलग तरह का त्यौहार है, एक अलग तरह का पर्व है। इस दिन को पूर्णिमा तिथि कम से कम छः घड़ी व्याप्त होनी चाहिए, तभी हम पूर्णिमा का और Raksha Bandhan का पर्व मनाते हैं। तो इस बात का ध्यान अवश्य रखिए। अलग-अलग लोगों के अलग-अलग मत हैं। जैसे कि YouTube पर ही कुछ ऐसे विद्वान हैं जिनको मैंने सुना, वो कह रहे हैं कि रात्रि में Rakhi नहीं बांधनी चाहिए, रात्रि में तो महाभारत का युद्ध भी बंद हो जाता था। देखिए, युद्ध अलग चीज़ होती है, Raksha Bandhan अलग चीज़ होता है। Raksha Bandhan एक बहुत ही पावन त्यौहार होता है और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है। आप लोगों ने भी कई बार देखा होगा कि कई बार रात्रि में राखियां बांधी जाती हैं। जब कई बार भाई बहुत देर से घर पहुंचते हैं तो ऐसे में रात्रि में भी बहनें Rakhi बांधती हैं। जब भाई दूर से आते हैं और घर देर से पहुंचते हैं तो ऐसे में रात्रि के समय में भी Raksha Bandhan का त्यौहार मनाया जाता है। ऐसा पहली बार ज़रूर हो रहा है कि भद्राकाल की वजह से इस प्रकार की संशय की स्थिति है और हम रात्रि में Raksha Bandhan मना रहे हैं, लेकिन शास्त्रों में ऐसा कहीं भी वर्णित नहीं है कि रात्रि में हम Raksha Bandhan नहीं मना सकते हैं या रात्रि में हम Rakhi नहीं बांध सकते हैं। तो लोग अपने अपने विचार अपने अपने तरीके से व्यक्त कर रहे हैं, शास्त्रों की बातों पर कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है। तो ऐसे में आप ध्यान रखिए, भद्राकाल समाप्त होने के बाद रात्रि आठ बजकर बावन मिनट से रात्रि में आप साढ़े ग्यारह बजे तक भी Rakhi बांध सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। और अगर किसी कारणवश आप 11 अगस्त को Rakhi नहीं मना पाते हैं तो सुबह 12 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट से पहले Raksha Bandhan का पर्व मना लीजिए। उसके बाद किसी भी प्रकार की पूर्णिमा तिथि नहीं है।
अब देखिए, बांधने को तो Rakhi जन्माष्टमी तक भी बांधी जाती है, या कई बार भाई बहुत दिनों बाद घर पहुंचते हैं, बहनें Rakhi संभाल कर रखती हैं और वो Rakhi जब भाई घर आते हैं तब वो Rakhi बांधती हैं, ये अलग बात होती है। लेकिन जब भाई बहन का एक पर्व है, एक त्यौहार है और उस दिन भाई और बहन दोनों एक जगह उपस्थित हैं, तो ऐसी अवस्था में 11 अगस्त को रात्रि आठ बजकर बावन मिनट से शुभ मुहूर्त प्रारंभ हो रहा है, भद्राकाल समाप्त हो रहा है। तो उसके बाद बड़े प्रेम से स्नान इत्यादि करने के बाद अपने घर में देवी देवताओं की पूजा आराधना कीजिए, उन्हें भी आप धूप दीप अर्पित कीजिए और जो भी आपके देवी देवता आपके घर में विराजित हैं सबको रक्षा सूत्र अर्पित कीजिए, उनसे प्रार्थना कीजिए। अपने भाइयों की जो राखियां हैं सभी देवी देवताओं के चरणों में अर्पित कीजिए, अपने इष्ट देवता को Rakhi बांधिए और उसके बाद अपने भाई के मस्तक पर तिलक लगाकर और मीठा खिलाकर Rakhi बांधिए। भाई की आरती उतारिए और उनकी लंबी आयु के लिए भगवान से प्रार्थना कीजिए। बहुत ही पावन पर्व है, तो पावन समय में शुभ समय में मनाते हैं तो इससे बहुत शुभ फल की प्राप्ति होती है। कभी भी जब भी हम Rakhi का पर्व मनाते हैं, Raksha Bandhan का पर्व मनाते हैं, तो बहुत शुभ मुहूर्त में मनाना चाहिए। हर बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। तो शुभ मुहूर्त एक बार फिर से बता देती हूँ, रात्रि में आठ बजकर बावन मिनट से प्रारंभ हो रहा है 11 अगस्त को, और इसके बाद आप रात्रि में Rakhi बांध सकते हैं, साढ़े ग्यारह तक भी बांध सकते हैं। और अगर आप 12 अगस्त को Rakhi बांधते हैं तो सुबह सात बजकर पाँच मिनट से पहले Rakhi बांध लीजिए। उसके बाद आपको Rakhi बांधने का कोई भी शुभ मुहूर्त प्राप्त नहीं हो रहा है। भाद्रपद मास प्रारंभ हो जाएगा, भाद्रपद मास की प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी, तो उस समय Rakhi बांधने का कोई महत्व नहीं रह जाता है। और बाकी इस पर्व को किस प्रकार से मनाया जाता है, किस प्रकार से Rakhi बांधी जाती है, कैसे भाइयों के लिए प्रार्थना की जाती है भगवान से, ये तो हर बहन को पता होता है। आप सभी जानते हैं कि किस प्रकार से हमें अपने भाइयों के लिए प्रार्थना करनी चाहिए और कैसे उनको Rakhi बांधनी चाहिए। तो इस बारे में बहुत अधिक जानकारी देने की मुझे शायद आवश्यकता नहीं है, इसलिए ऐसी कोई विशेष वीडियो मैंने नहीं बनाई है। अपने अपने जैसे आपके परिवार में परंपराएं हैं उसी परंपरा के अनुसार घर में मीठा बनाइए। आज पूर्णिमा तिथि है तो खीर घर में अवश्य बनाइए और गुरुवार का दिन है, हो सके तो बेसन के लड्डू मंगाकर और भाई को अगर आप खिलाते हैं तो ये श्रेष्ठ रहेगा। और मस्तक पर तिलक आप केसर और हल्दी का लगाइए, ये सबसे श्रेष्ठ रहेगा। आज के दिन भाइयों के मस्तक पर केसर और हल्दी मिला हुआ तिलक अगर आप लगाते हैं तो इससे भाइयों के जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, जीवन में सफलता की प्राप्ति होती है। तो आज के दिन बहनें विशेष रूप से केसर का प्रयोग तिलक के लिए करें, ये सबसे श्रेष्ठ है। और आशा करती हूँ कि आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लेंगे तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।